धोखे से मैंने खुद ने ग्यारह घंटे काम किए, मैं जानता हूँ कितना बर्डन होता है।
घोड़ों की तरह काम करना चाहिए, गधों की तरह नहीं।
मालिक अलग तरह सोचता है, मजदूर अलग तरह सोचता है।
यही हो जाएगा, फिर ऑफिस आएंगे, जाएंगे, सोएंगे, वा- वापस ऑफिस चले जाएंगे।
या चौदह घंटे हम काम करेंगे तो बाकी काम कब करेंगे?
यहाँ पे जो है एक बंक बेड्स डलवा दें, ठीक है, और खाने पीने का अरेंजमेंट भी करा दें ताकि यहीं काम करें, यहीं सो जाए।
देखिए, मैं बहुत डिसअपॉइंटेड थी जब मैंने ये पूरा स्टेटमेंट पढ़ा। किसके लिए कमा रहे हैं?
काम उतना करना चाहिए जितना मन करे, और मन तो बिल्कुल काम करने का नहीं करता है।
हम कोई काम करते क्यों हैं? फिर क्या हम उसे घंटे से तौलेंगे?
तो इससे अच्छा मिल में मजदूरी कर लीजिए या मिल फैक्ट्री में चले जाइए किसी।
यही पता चले पैसा ऐसा कितना मिलेगा।
मैं इससे इत्तेफाक नहीं रखता और मुझे लगता है कि कोई भी व्यक्ति
खाएगा नहाएगा कब, संडास कब जाएगा।
यार मैं नहीं हिस्सा ले पाऊंगा, मुझे सत्तर घंटे काम करना है, सॉरी।
चौदह नहीं चौबीस घंटे काम करो, लेकिन उनकी कंपनी में नहीं।
मजदूर वर्ग जो है सहमत सहमत हो रहा है मेरे से।
और चौदह घंटे हमसे करवाना चाहते हो तो वो पाँच घंटे एक्स्ट्रा पैसा मिलना चाहिए फिर।
एक तो काम सातों दिन करना चाहिए, पाँच दिन नहीं, तो उसके हिसाब से घंटे निर्धारित होने चाहिए। I completely agree with Narayana Murthy कि बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है, बहुत काम करने की ज़रूरत है। अब सत्तर घंटे मतलब ये थोड़ी कि आप स्टॉप वॉच लेके सत्तर घंटे हो गए तो देश बन गया, और सत्तर के उनहत्तर हो गए तो नहीं बना, इकहत्तर हो गए तो ज़्यादा बन गया। आप उनके कहे का मर्म समझिए।
चल रही है मेरी भी अभी शिफ्ट, और नारायण मूर्ति जी को मैं अभी पढ़ रहा था, उन्होंने कहा है कि जो है प्राइवेट संस्थान और सरकारी जो संस्थान है उनमें आठ से नौ घंटे का वर्किंग कल्चर है। उनका कहना है, इंफोसिस के को-फाउंडर है नारायण मूर्ति साहब, आप सब जानते ही हैं। उनका कहना है कि देश के युवा जो हैं रोज़ करीब बारह से चौदह घंटे काम करें, ऐसा उन्होंने एक पॉडकास्ट में कहा है। और एक तरीके से उन्होंने कहा है कि सत्तर घंटे एक हफ्ते में काम करना चाहिए। जो लोग फाइव डे वर्किंग हैं उनके वो उस हिसाब से डिवाइड कर लें, और जो लोग सिक्स डे वर्किंग है वो उस हिसाब से डिवाइड कर लें। हम अपने न्यूज़ रूम में चलते हैं, लोगों से पूछते हैं कि वो नारायण मूर्ति साहब के स्टेटमेंट से कितने एग्री हैं या डिसएग्री हैं और कितने घंटे वो काम करना चाहते हैं। सबसे पहले मुझे लगता है कि नवेद हमारे पास है। नवेद बताइए।
जैसा कि उन्होंने कहा सत्तर घंटे काम करना है, तो अगर दस घंटे एक दिन का भी लें तो मतलब सत्तर घंटे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि आठ घंटे की शिफ्ट भी वैसे ही बहुत ज़्यादा हो जाती है। और निजी तौर पर देखें तो कल <laughs> धोखे से मैंने खुद ने ग्यारह घंटे काम किए, मैं जानता हूँ कितना बर्डन होता है। मेरे ख्याल से आठ घंटे भी इनफ। और ऐसी कई सारी रिसर्च भी सामने आई है जिसमें ये पता लगा है कि जितना काम माइंडेड एम्प्लॉय होगा उतना बेटर रिजल्ट्स देगा। तो मैं थोड़ा उससे सेटिस्फाइड नहीं हूँ।
ब-, बताते जाइए, बताते जाइए। अरे का, काम पे है, काम पे है।
घोड़ों की तरह काम करना चाहिए, गधों की तरह नहीं।
कुछ नहीं, मालिक अलग तरह सोचता है, मजदूर अलग तरह सोचता है। और दूसरी एक चीज़ होती है एक्स्ट्रा टाइम का पेमेंट।
नहीं, पता नहीं, मतलब मुझे लगता है बहुत ज़्यादा इस चीज़ को ग्लोरीफाई किया जाता रहा है कि चौदह घंटे काम करे इंसान, काम ही करता रह जाएगा तो फिर यही हो जाएगा, फिर ऑफिस आएंगे, जाएंगे, सोएंगे, वा-, वापस ऑफिस चले जाएंगे, रिपीट साइकिल चलता रहेगा। और भी तो चीज़ें हैं।
कहना है कि अगर इकोनॉमी देश की आगे बढ़ानी है तो युवाओं को खास तौर पे,
युवाओं की रिस्पॉन्सिबिलिटी अकेले थोड़ी ना है, और भी लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
चलिए एक और युवा है हमारे साथ, बताइए।
इसमें यह भी सोचना चाहिए कि देश की इकोनॉमी बढ़ाने में युवाओं को के बारे में भी कुछ सोचना चाहिए ना। अगर सत्रह घंटे या चौदह घंटे हम काम करेंगे तो बाकी काम कब करेंगे, क्योंकि हमारे पास और भी काम है ऑफिस के अलावा। हालांकि दर्पण सर कल ही, दर्पण सर युवाओं को बहुत मोटिवेट करते हैं, हमारे यहाँ भी उनसे भी बात कर लीजिएगा, वो कहते हैं जितना काम कर सकते हो उतना काम करो, मगर जो हमारे अपने काम है उसमें वो सहयोग नहीं करते।
वो उदाहरण सहित व्याख्या कर दीजिए, आपके अपने कौन कौन से काम?
वो मैं कैमरे के बाद बताऊंगा इनको।
अच्छा, तो फिर एक काम करें, नारायण मूर्ति जो है यहाँ पे जो है एक बंक बेड्स डलवा दें, ठीक है, और खाने पीने का अरेंजमेंट भी करा दें ताकि यहीं काम करें यहीं सो जाएं, क्योंकि घर गृहस्थी फिर यही बन जाएगी ना।
मैं बहुत डिसअपॉइंटेड थी जब मैंने ये पूरा स्टेटमेंट पढ़ा, क्योंकि भाई वर्क लाइफ बैलेंस अगर बोला जाता है तो वो इसलिए ज़रूरी है, वो सिर्फ कहने की बातें नहीं है। आप ज़िंदा किस लिए हैं? मतलब अगर आप सिर्फ काम करने के लिए ज़िंदा हैं तो आपके जीवन में बचा क्या? आप सो नहीं पा रहे हैं, अपने परिवार वालों के साथ समय नहीं बिता पा रहे हैं, आपको जो चीज़ें पसंद है वो कर नहीं पा रहे हैं, आप रिफ़्रेश कैसे करेंगे ख़ुद को? और जब चीज़ें बहुत पाइल अप होने लगती है ना तो उसका असर आपके काम पे भी दिखेगा। तो बहुत ज़रूरी है कि आप काम करें, बिल्कुल करें भाई, क्योंकि करियर की बात है और देश की इकॉनमी की बात है, पर किसके लिए कमा रहे हैं जब बचेंगे नहीं तो।
और ये बता,
इसके जेनेसिस देखिए कि ये 14 आवर्स वीक से, आज 27 तारीख है, 27 नवंबर 1942 को अंबेडकर जब वायसराय काउंसिल में एज ए लेबर मिनिस्टर बैठते हैं और वो पूरी डिस्कशन करते हैं, तो उसको 14 आवर्स से लेकर के 8 आवर्स पर क्यों लेकर आए? क्योंकि आपको एक वर्क लाइफ बैलेंस बनाना था, जिसकी सर्वा जी ने बात करी, पर बेसिक ये था कि आप रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ में काम कर सकें। कपड़े सिर्फ पहनने के लिए नहीं है, रखने के लिए भी हैं, ताकि धुलकर आप वापस उन्हें पहन सकें। तो ज़रूरत सिर्फ ये नहीं कि आप काम करें, आप अपने काम में प्रोडक्टिविटी ना रखें करके बस ड्यूटी बजाते रहें कि बैठे रहें, आपकी प्रेजेंस से ज़्यादा आपका शो अप होना इंपॉर्टेंट है।
बहुत गहरी बात।
तो इसलिए अगर आप उस उस पूरी डिबेट को, अगर नारायण मूर्ति, मैं उनको किताब भिजवाना चाहूँगा अगर एड्रेस मिले, कि अगर वो पूरी अंबेडकर की उस बहस को पढ़ें कि वो क्यों फोर्टीन आवर्स से लेकर एट आवर्स पर वीक वो कर रहे हैं, पर डे कर रहे हैं, तब वो शायद उसको बेहतर समझ पाएंगे कि ये सेवेंटी आवर्स वाला क्यों एक मालिक की तरफ से आना वो ज़्यादा है, जो बात गौरव सर ने कही, मजदूर की तरफ से क्यों नहीं है, क्योंकि काम तो मुझे और आपको करना है ना सब।
सब लोग बात करें वर्क लाइफ बैलेंस की, जो कि ऑब्वियसली जिस तरह की इकोनॉमी में हम काम करते हैं वहाँ एक बड़ा ही आ, बड़ा ही फोकस किया जाता है इस टर्म को, हालांकि वो कभी लाया नहीं जाता है जीवन के और भी एस्पेक्ट्स की तरह, बैलेंस की तो हर जगह कमी है। लेकिन ये सवाल ही क्यों उठता है कि वर्क लाइफ बैलेंस लाना है? मैं ये पूछना चाहती हूँ, हम कोई काम करते क्यों हैं? यहाँ पे मुझे पता है उसके पीछे के सारे रीजंस है कि अपने अपना घर चलाना है, तमाम चीज़ें करनी है, बट एक बहुत बड़ा सवाल अगर हम ये पूछेंगे कि हम कोई काम कर क्यों रहे हैं, फिर क्या हम उसे घंटे से तौलेंगे या क्या एनर्जी हमारे अंदर बच रही है उससे तौलेंगे? तो देयर आर टू थिंग्स कि टाइम है, पर अगर मैं कोई काम कर रही हूँ मुझे वो काम करना पसंद नहीं है, मेरी सारी एनर्जी उसमें जा रही है। अभी हमने सेहत अड्डा किया था और उसमें हर बीमारी के पीछे एक चीज़ बताई गई थी, स्ट्रेस।
कहाँ से आ रहा है स्ट्रेस? क्या हम जो काम कर रहे हैं उसमें हमें वाकई मज़ा आ रहा है? और अगर वाकई मज़ा आ रहा है तो फिर टाइम का कहाँ से फैक्टर आ जाता है? हम जो चीज़ करते हैं, कभी-कभी आपने खुद नोटिस किया होगा, कोई चीज़ हम अगर बहुत हमें पसंद है करना तो उसमें बहुत लंबा समय भी लग जाता है, वो समय दिखाई भी नहीं देता। तो मुझे लगता है ये टाइम से ज़्यादा एनर्जी की बात, एनर्जी क्वोशंट की बात होनी चाहिए कि कितनी एनर्जी हम किसी चीज़ में इन्वेस्ट, क्या हमारे पास और चीज़ें करने के लिए टाइम एनर्जी बच रही है। तो ये मुझे लगता है टाइम से ज़्यादा एनर्जी की बात होनी चाहिए।
चौदह घंटे बैठे रहो और पांच बार जो है चाय पीने जाओ और उसके बाद घूमो फिरो, उससे अच्छा है कि अगर आप आठ घंटे नौ घंटे में अपना काम समेट सकते हैं तो समेटना चाहिए। और जैसे जिस दिन ज़रूरत होती है तो आदमी उस दिन तो उससे ज़्यादा काम करता है, अठारह घंटे भी करता है, सिर्फ चौदह घंटे क्यों? जब आप अभी आप फील्ड में हो गए तो फील्ड में तो आपका काम, Lallantop के रिपोर्टर का काम जस्ट डबल होता है किसी टीवी या उसके रिपोर्टर के मुकाबले, क्योंकि बाकी लोगों का क्या है कि उन्होंने शूट किया और भेज दिया लाइव व्यू से, और हम तो वहीं पे रहते हैं, वहीं एडिट होता है, वहीं सारा थंब टाइटल होता है। तो आपका काम सुबह शुरू होता है और रात के दो तीन बजे तक चलता है, तो फिर उसमें घड़ी टाइम नहीं देखा जाता। और जर्नलिस्ट तो जर्नलिज्म कोई नौकरी नहीं ना कि आप घड़ी टाइम देख करके, तो इससे अच्छा मिल में मजदूरी कर लीजिए या मिल फैक्ट्री में चले जाइए किसी टाइम देख करके अगर काम करना होता है तो। हम तो वैसे भी टाइम नहीं देखते हैं कि कितने टाइम जा रहा है ये, लेकिन ये एक तरीके से बांध देना कि चौदह घंटे करना ही करना है, तो मुझे नहीं लगता कि ये फिजिबल है लोगों के लिए भी। और लोग बता, वही है ना कि मैं पहले जैसे कह रहा था कि घोड़ों की तरह काम करो, थोड़ा स्मार्ट वर्क हो, गधों की तरह नहीं कि दिन भर जो है बोझा लेके ढोए जा रहे हो ढोए जा रहे हो, तो ये भी नहीं होना चाहिए। बाकी Narayana Murthy को पहले अपने कंपनी में लागू कर देना चाहिए ये वाला फॉर्मूला, उसके बाद देखते हैं बाकी जगहों पे क्या रिस्पांस आता है। बाकी बड़े-बड़े देशों में जो रिसर्च होती है, फिनलैंड में या फिर नॉर्वे में, इनका वर्क कल्चर बहुत अच्छा माना जाता है, जहाँ हैप्पीनेस इंडेक्स बहुत अच्छा है, तो वहाँ इतना काम नहीं करते। कई कई कंट्रीज हैं जहाँ थ्री डेज वीक ऑफ है, तो काम हर जगह हर जगह पे जो है अपना अपना काम करने का तरीका है।
फोर डे वर्किंग,
तो मसला यही है कि आप कितना प्रोडक्टिव काम करते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लैपटॉप सामने बैठे हुए हैं, तो डिपेंड करता है ये।
मेरे ख्याल से काम उतना करना चाहिए जितना मन करे, और मन तो बिल्कुल काम करने का नहीं करता है। <laughs> और मेरे ख्याल से जो फोर डे वर्किंग वाला कल्चर है जो विदेशों में आ रहा है और इंडिया में भी कुछ कंपनीज ने जो मतलब अपनाया है, तो मुझे लगता है वो ज़्यादा बेटर है।
ये बहुत गहरी बात कह दी आपने अभी।
हम चार दिन में बाकी बारह बारह घंटा काम करके निपटा दें, उसके बाद तीन दिन आराम से घूमने का, हमें लॉन्ग वीकेंड करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। <laughs>
और बीच बीच में तबीयत भी किसी की खराब नहीं होगी।
तो तो मतलब पाँच छः दिन का आप समझ लीजिए, हर चीज़ नहीं बताई जाती।
देखो मेरा ना जो जो राय होगी इसमें अनपॉपुलर होगी, क्योंकि हमारे सीनियर्स भी सम, कहते रहते हैं हमसे और मेरे कई कुलीग्स हैं वो भी कहते रहते हैं, वर्क लाइफ बैलेंस की बात करते हैं और बात करते हैं कि एक सर्टेन मतलब आपको घर में भी समय बिताना चाहिए आप और आपके प्रायोरिटीज़ सेट होनी चाहिए। तो इसमें मेरा ये राय है कि पहले तो अगर हम वर्ल्ड व्यू देखें कि हम पूरी दुनिया, भारत, जापान, हम धीरे धीरे बूढ़े हो रहे हैं, है ना? और हम धीरे धीरे बूढ़े हो रहे हैं का अर्थ यह है कि हमारे पास मैन पावर की और कॉन्सिक्वेंटली मैन आवर्स की कमी पड़ने वाली है। तो उस कमी को हम पूरा कैसे कर सकते हैं? हम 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 सस्टेन कैसे रख सकते हैं? डेवलप करना तो छोड़िए, जापान जैसे देश देखें, चाइना जैसे देश दो आप जिन, जिनकी जिनकी पॉपुलेशन बड़ी तेज़ी से बूढ़ी हो रही है, कैसे सस्टेन कर सकते हैं? हम सस्टेन कर सकते हैं एक्स्ट्रा, थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा काम करके। एक तो ये है सत्तर घंटे मैं, मैं सहमत हूँ असहमत हूँ, वो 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 कैलकुलेशन का विषय हो सकता है, जैसे अभिनव ने भी कहा और मैं सहमत भी हूँ कि आप आठ घंटे क्वालिटी काम करो बजाय कि चौदह चौदह घंटे।
लेकिन दर्पण जी, मैं आपके उसमें एक बात ऐड करना चाहता हूँ। एक किसी बड़े आदमी ने कहा है ये बात, और वो जालौन के एक महान दार्शनिक हैं, उनका कहना है कि जवानी काम करने के लिए होती है, तो उसका भी हमको ख्याल रखना है।
मैं हाँ मैं मैं अभिनव
आप जानते हैं उन दार्शनिक को जानते हैं?
मैं मैं उन दार्शनिक को जानता हूँ, मैं श्री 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 एक हज़ार आठ भी लगाया करता हूँ मैं, लेकिन मैं नाम ना लेने की शर्त पर। तो ये जो अभिनव कह रहे हैं, शायद अभिनव जब मैं बात कर रहा था तो उन्होंने मेरे ओपिनियन को, या तो मैं समझा नहीं पाया ओपिनियन को, मेरे अनुसार चौदह घंटे पंद्रह घंटे होना चाहिए नहीं होना चाहिए, लेकिन जवानी काम करने के लिए होती है, बुजुर्गियत भी काम करने के, के लिए होती है, क्योंकि तब आप अपना बुढ़ापा भूल जाते हैं। खैर आ, मैं इस विषय पे ये बोल रहा था कि और पर्सनल लेवल पे जब मैंने कहा था प्रेफरेंसेस की बात हो रही थी, प्रायोरिटीज़ की बात हो रही थी, देखिए प्रायोरिटीज़ में आपकी फैमिली ही हमेशा रहती है, आ, लेकिन अगर जैसे आपकी प्रायोरिटी में सांस लेना सबसे ज़्यादा सबसे टॉप में होता है, लेकिन जब तक आपके आपको सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होती है आप सेकंड प्रायोरिटी में आ जाते हो। वैसे ही अगर आपकी फैमिली में कोई दिक्कत नहीं है, टचवुड, आपके आपके परिवार में सब सब सुख समृद्धि से खुशी से हैं, एक दो घंटे उनको दे पा रहे हो, तो आप अपनी थर्ड या फोर्थ प्रायोरिटी में भी अगर जॉब है तो उसको आप सबसे ज़्यादा समय आपको देना चाहिए। तो ये पर्सनल लेवल पे भी, प्रोफेशनल लेवल पे भी, जैसे मैंने ख़त्म इसी के साथ करूँगा कि अनपॉपुलर ओपिनियन है, लेकिन काम ज़्यादा करने से कुछ कोई कोई दिक्कत नहीं है, अनटिल अनलेस वो मेंटली आपको दिक्कत ना कर रहा हो।
तो Lallantop के दर्शकों जी, ये बताइए जिन महान दार्शनिक का के बारे में जिक्र किया गया था, क्या आप समझ चुके हैं? अगर समझ चुके हैं तो कमेंट में बताइएगा।
देखिए इसमें ये भी पहले एक बात ये भी है ना, ये भी पता चले पैसा ऐसा कितना मिलेगा। भाई चौदह घंटे काम करेंगे तो मुद्दे की बात यह है पैसा कितना मिलेगा।
मुद्दे की बात।
और अगर सीरियसली बात करें तो किस तरह का काम, कि जो काम हम लोग कर रहे हैं उसकी गंभीरता कितनी है, कितनी गंभीरता से काम कर रहे हैं, दिमाग पे लोड कितना है। क्योंकि इस समय नौ घंटे की हमारी शिफ्ट है या कहीं भी एक नौ घंटे की शिफ्ट है, उसके बाद चौदह घंटे का सोच के एक बार को डर तो लगता है, ये तो बात साफ है, डर लगना लाजमी है, लेकिन ये रोज़ होना मुश्किल है।
रोज़ होना वाकई मुश्किल है। हम काम कर रहे हैं, किसी दिन उत्साह होता है, अब वो मन का काम है तो वो कभी कभी तो हो सकता है कि मन का काम मिल गया उसके बाद भी, या कभी नहीं होता है, मन नहीं लगता है। कुल मिला के देखा जाए तो साफ ये है कि लगातार चौदह घंटे काम करना आसान नहीं है। हर दिन चौदह घंटे काम करना कहीं से संभव नहीं है। आदमी को फिर ये भी तो देखना कब तक वो काम करेगा, कितना समय लेगा, कितने सालों तक वो काम करेगा, उतने सालों तक वो सरवाइव कर पा कर पाएगा इस काम के साथ, ये जो चौदह घंटे का काम है इसे करते हुए।
मनुष्य रूपी गाड़ी का जो इंजन है वो कितना चलेगा?
हाँ, फिर वो घर जाएगा, उसकी फैमिली है, उसे उसे भी देखना है, उनके लिए भी समय निकालना है। चौबीस में से चौदह घंटे तो इधर ही चले गए।
आठ घंटे की नींद कहा गया है?
आठ घंटे की नींद, चौदह और आठ कितने हो गए? बाईस, बचे दो घंटे।
दैनिक जीवन की तमाम
दैनिक जीवन की तमाम। उसके बाद भाई घर पे बच्चे हैं, पत्नी है, उन्हें भी घुमाना है। ठीक है, संडे सैटरडे मिलेगा, लेकिन उसमें आप इतना काम पाँच दिन चौदह घंटे काम करने के बाद शनिवार को आप निश्चित बेड पे ऐसे लेटे रहोगे, आप उठोगे नहीं। वाइफ कहेगी उठो, ये करो वो करो, और नहीं हमें सोने तो बहुत थके हैं, चौदह घंटे काम करके आए हैं, है ना। तो ये दिक्कत आएगी कि अगर वर्कलोड जो है वही रहा और चौदह घंटे काम करवाया गया तो कभी-कभी का तो मान सकते हैं, और हम लोग कर, कर भी देते हैं, लोग करते भी हैं कि कभी-कभी मान लीजिए महीने में दो बार, चार बार, छः बार, लेकिन डेली ये संभव शायद नहीं है।
सर।
मेरा मानना ये है कि जब दुनिया जो है घंटे घटा रही है, आप अभी मैं गूगल कर रहा था तो दुनिया के आठ दस देश ऐसे हैं जहाँ पे हफ्ते में चार दिन काम होता है। आपका पड़ोसी संयुक्त अरब अमीरात ही हुई, वहाँ हफ्ते में चार दिन काम होता है। जापान जिसको माना जाता है कि वहाँ तो लोग दिन रात काम करते हैं, वहाँ भी चार दिन की बात चल रही है। यूएसए में चार दिन की बात चल रही है, बेल्जियम में ऑलरेडी है, नीदरलैंड में ऑलरेडी है, न्यूजीलैंड में ऑलरेडी है, बेल्जियम में बता ही दिया मैंने। तो ऐसे कई देश हैं यूरोप के जहाँ चार घंटे मतलब हफ्ते में चार दिन काम होता है। अब भारत में इंफोसिस के चेयरमैन, चूँकि उनका अनुभव बहुत बड़ा है, बड़ी कंपनी के मालिक हैं, अरबों का उनका टर्नओवर है, वो किस बात को लेकर कह रहे हैं, जबकि मेट्रोज़ की में हालत ये हो गई कि चौदह घंटे आदमी काम करेगा तो दो घंटे का ट्रैवल टाइम भी अगर निकाल लो बड़े शहरों में तो सोलह घंटे हो गए, तो कब परिवार के समय देगा, कब आदमी खाना पीना करेगा, ये पॉसिबल नहीं लगता है। मुझे लगता है कि इस पे जो है तीस से बत्तीस घंटे दुनिया में जितने भी अच्छे जहाँ का वर्क लाइफ बैलेंस वाले जो कंट्रीज़ हैं उनमें तीस से बत्तीस घंटे एवरेज काम हो रहा है हफ्ते में। हाँ, भारत में पचास घंटे की बात की जा रही, लेकिन यहाँ भी बात हुई थी, अभी पिछले साल भी ये चर्चा हुई थी कि साल में साल में कम से कम जो है हफ्ते में आप पचास घंटे अड़तालीस घंटे काम करिए, लेकिन दिन चार ही रखा जाए, ठीक है। तो वो चीज़ तीन दिन की छुट्टी मिले और लगातार चार दिन काम कर ले तो एक बार चल भी सकता है, लेकिन सत्तर घंटे तो अपने आप में बहुत ज़्यादा है। मैं इससे इत्तेफाक नहीं रखता और मुझे लगता है कि कोई भी व्यक्ति, क्योंकि इस समय ऑलरेडी इतना बड़े शहरों में इतनी आपाधापी है, इतनी सारे ट्रैवल के में टाइम जाता है, तो मुझे लगता है ये बड़ा आ, मतलब मेरे हिसाब से अच्छा अच्छी बात नहीं है।
Narayana Murthy वाली बात ना, सत्तर घंटे। हाँ, Narayana Murthy ठीक है, बहुत सफल आदमी होंगे, लेकिन आप ये समझ लीजिए कि मुझे मैं इस यहाँ पे मूर्खतापूर्ण शब्द इस्तेमाल करने से मुझे कोई गुरेज नहीं है। ये बयान बहुत मूर्खतापूर्ण है। एक गणित का सवाल आता था कि अगर एक काम को दस लोग एक घंटे में कर रहे हैं तो उस काम को एक आदमी कितने घंटे में करेगा। इस तरह के सवाल होते थे गणित में। तो उस सिद्धांत से सत्तर घंटे काम करने के बजाय ऐसे उतनी संख्या में लोगों को रखना चाहिए संस्थानों में कि उससे रोज़गार भी मिलेगा और सत्तर घंटे की डेडलाइन और लिमिट भी पूरी होती जाएगी। ये तर्क की सत्रह घंटे सत्तर घंटे काम करके आप और प्रोडक्टिव हो सकते हैं, तो आदमी डायलॉग है ना, आदमी खाएगा नहाएगा कब, संडास कब जाएगा। तो सीधी सी बात है, आप ज़्यादा लोगों को काम पे रखिए, ज़्यादा लोगों से उतना काम कराइए, वर्क लाइफ बैलेंस है, आदमी ज़िंदा रहे, खुश रहे, सोए अच्छे से, अच्छे से प्यार करे, अच्छे से ज़िंदा रहे, और क्या।
हाँ, क्या हुआ यार? मैं नहीं हिस्सा ले पाऊंगा, मुझे सत्तर घंटे काम करना है, सॉरी।
तो कितने हो चुके हैं घंटे?
देखिए, अगर एक तारीख से काउंट किया जाए तो सत्तर हो ही गए होंगे, बट ऐसा चलता नहीं है। देखो यार, हम वैसे भी जिस न्यूज़ रूम में काम करते हैं, हम वॉलंटियरली ज़्यादा काम कर लेते हैं। हमारी पूरी टीम में कोई ऐसा मेंबर नहीं होगा जो शिफ्ट ख़त्म होने के तुरंत बाद उठ के चला जाए। मैं मतलब अनुभव की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बाकी लोगों की बात कर रहा हूँ। खैर एनीवे, जोक्स अपार्ट, जो सुधा Narayana Murthy जी ने कहा है तो वो बहुत ही गैर प्रैक्टिकल बात है। मतलब ये ऐसे है कि बर्डन डाल दो आप लोगों पर कि आपको देश सेवा करनी है तो आप लगाइए सोलह घंटे रोज़, चौदह घंटे रोज़। क्यों करे कोई भाई? आदमी नौकरी क्यों करता है? कौन करता है देश सेवा के लिए नौकरी, बताइए? करते हैं आप? करते हैं आप? सुबह घर घर से आते हैं विकास जी, है ना, मतलब सैलरी मिलती है, फिर उससे घर चलाना होता है कुछ लोगों को, कुछ लोगों को जो है आ, पैसे जमा करने होते हैं ताकि आगे वो कुछ समय और काम से ब्रेक ले सके और फिर अपने मन का काम कर सके।
मैं अपनी खुशी के लिए नौकरी करता हूँ। हाँ।
जैसे मेरी टीम में एक दो साथी हैं, वो इसलिए जॉब करते हैं कि थोड़ा पैसा इकट्ठा हो जाएगा, फिर वो अपना पैशन फॉलो कर लेंगे और आर्थिक लेवल पे जो है उनको थोड़ी स्टेबिलिटी मिल जाएगी, तो फिर लोड नहीं लेना पड़ेगा। तो हर एक की नौकरी करने के अलग अलग वजूहात हैं। तो इसमें ये कहना कि चौदह घंटे रोज़ाना आदमी काम करे, जो वो सत्तर घंटे कह रहे हैं उसका ब्रेकअप यही है कि आप रोज़ाना चौदह घंटे की शिफ्ट में काम करिए। शिफ्ट मतलब चौदह घंटे काम करिए, नौकरी करिए किसी की। क्यों करें भैया? अगर संस्थान आपको नौ घंटे के लिए पे कर रहा है, आठ घंटे के लिए पे कर रहा है, आप आठ ही घंटे काम करेंगे। आप संस्थानों को बोलिए कि वो फार्मूला जो कई दिनों से चर्चा में है कि फोर डे वीक करेंगे और काम के घंटे बढ़ा देंगे, तीन दिन का ऑफ रहेंगे, तो लोगों को वर्क लाइफ बैलेंस बनाने में बहुत आसानी होगी। माताएं पिताएं अपने बच्चों को टाइम दे पाएगी, जो आजकल डबल मतलब दोनों ही पेरेंट्स वर्किंग होने की वजह से बच्चों को कम समय मिल पाता है। फिर सिंगल फैमिली का चलन भी बढ़ा है, तो दादा दादी भी मोस्टली घरों में अब नहीं होते हैं, तो उस केस में अगर बच्चों को टाइम नहीं दे पाते तो ये फॉर्मूला ला रहे थे। और कुछ देशों में शायद ये चल भी रहा है कि चार दिन काम करो ज़्यादा और तीन दिन आप घर पे रहो। तो उस स्थिति में तो ये ठीक है, चलो काबिल कबूल हो जाएगा कि भाई चौदह घंटे एक दिन, तो चार पाँच चार दिन काम करना है, तीन दिन छुट्टी है, तो शिफ्ट के घंटे बढ़ जाएंगे, ठीक है। ऐसा फार्मूला लाइए, संस्थानों को बताइए, उस हिसाब से पे स्केल करवाइए, पैसा बढ़ाइए। भाई एक कॉन्सेप्ट होता था जब मुंबई में मी ये था ना, मिलें चलती थी, अब तो सब बंद हो गई। तो उस वक्त और फिर पूरे इंडिया भर में भी जहाँ भी कारखाने टाइप्स एस्टेब्लिशमेंट है, वहाँ ये आम चलन है कि आप ओवर टाइम करोगे आपको उतने घंटों के एक्स्ट्रा पैसे मिलेंगे, और वो भी प्रोपोर्शन थोड़ा ज़्यादा होता था। मान लो अगर आपका एक घंटे का आपकी सैलरी के हिसाब से दो सौ रुपया बनता है, तो ओवर टाइमिंग का अगर एक घंटा आप दे रहे हो तो वो सवा दो सौ या दो सौ तीस ऐसा बढ़ के होता था। तो उसमें क्या होता था, लोग उत्सुक भी रहते थे कि यार आज मुझे चार घंटे का ओवर टाइम मिल जाए तो मैं थोड़े महीने में चार पाँच दिन लोग ओवर टाइम कर लेते थे और उतना ज़्यादा एक्स्ट्रा पैसा कमा लेते थे। तो एक प्रावधान था, एक अरेंजमेंट था मैनेजमेंट और वर्कर के बीच की आप ज़्यादा काम करोगे आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा। अल्टीमेटली ऐसा कोई फार्मूला अगर मूर्ति साहब लाए तो ठीक है, पर वो चाहते नहीं देश सेवा करिए। देश सेवा क्या, किस किस फॉर्मूले में बिठाएंगे आप इसको? देश सेवा एक्चुअली है क्या? मतलब आदमी सुबह से शाम तक काम कर रहा है, सैलरी आ रही है, उस पर एक नियत टैक्स कट के आ रहा है, वो टैक्स सरकारी कोष में जमा हो रहा है, इससे बड़ी देश सेवा क्या है बताइए?
सबसे बड़ी देश सेवा
आप मेहनत कर रहे हो और आपका पैसा सीधे टैक्स में आपके अकाउंट में आने से पहले सरकार के अकाउंट में जा रहा है, ये देश सेवा ही है ना। तो फिर ये देश सेवा है। आप फिर काम के घंटे बढ़ाइए, पैसे बढ़ाइए, फिर देश को और टैक्स मिलेगा हमारी तरफ से।
मतलब मुझे तो ये समझ ही नहीं आया ऑनेस्टली। मतलब ये वो कनाडा वाले extra two A B type का लगा मुझे, जिसका कोई और छोर नहीं है, बस वो है हवा में कि आप सत्तर घंटे काम कर लीजिए। अब उसका कोई उनके पास रोड मैप प्लान हो कि चौदह घंटे काम करेंगे तो क्या अभी इन लोगों ने, सभी लोगों ने देखिए उस तरह की बात तो कर ही दी कि अब हम लोग फोर डे वर्क पे बढ़ रहे हैं, वर्क लाइफ बैलेंस की बात तेज़ हो रही है, और उस टाइम पे ऐसी बात करना, और मतलब ये तो वही वाली जो धारणा थी जो कि जो बुर्जुआ वर्ग है, जो कैपिटलिस्ट वर्ग है, जो फैक्ट्री ओनर्स हैं, वो बस अपने काम और उस कम, काम की प्रोडक्टिविटी को देखते हैं और इंसान को नहीं देखते हैं इंसान की तरह। हम लोगों ने बहुत ही स्लेवरी और इस तरह की तस्वीरें भी देखी हैं कि केज में बंद किया जाता था, चोट लग जाती थी इंसान को तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता था, मशीन नहीं ख़राब होनी चाहिए, इस चीज़ की प्राथमिकता होती थी। तो जब ये हम लोग देख चुके हैं और उस कल्चर से निकल के इस कल्चर पे आ चुके हैं कि हम लोगों को काम करना है विद इन दैट प्रोडक्टिविटी और अपना ख्याल भी रखना है, तो वो ये दोनों साथ में बैलेंस करना और उनका ये बोलना, तो वो फैक्ट्री ओनर जैसा ही सुनाई दे रहा है। वो कुछ ये बोलते कि हाँ तीन घंटे काम करो तो सभी लोग अच्छा लगता है कि हम लोग कितनी बढ़िया बढ़िया बातें कर रहे होते हैं उनके लिए, लेकिन उन्होंने वो तो वैसी ही बात बोली जो उनसे एक्सपेक्टेड है एक फैक्ट्री ओनर से, जो सिर्फ उस तरीके से ही चीज़ों को देख रहा है। दूसरी बात कि भाई चौदह घंटे काम करो, मतलब वो मुझे लगता है कि चौदह नहीं चौबीस घंटे काम करो, लेकिन उनकी कंपनी में नहीं है ना, कंपनी से बाहर भी काम करो भाई, अपने ऊपर काम करो, संबंधों पर काम करो, कुछ सीखो, जानो, वायलिन बजाना सीखो, ये भी तो मतलब इसको कैसे काम नहीं गिन रहे हैं हम लोग। और जो चीज़ मॉनेटरी और वो उस तरीके से उसी को क्यों काम गिन रहे हैं? काम का तो एक तरीका नहीं हो सकता ना, मतलब उनका, उनके लिए उनका काम है। सुनने का काम करो, सुनने सीखने, हम लोग की वीडियो देखने, ये सब काम ही है। आपके अंदर कुछ हम लोग सोने, नींद प्रधान देश में सोने का काम करिए, ये सारी चीज़ें इतनी,
जवानी सिर्फ काम करने के लिए नहीं बनी है।
हाँ और क्या, नहीं जवानी काम करने के लिए, लेकिन ये सारे काम के अलग अलग वो हैं। हाँ तो मुझे लगता है कि वो मुझे लगता है पर्याप्त अगर उस तरीके से फिल्में देखो भाई।
एक आ रहा है, एक आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है सर के अंदर से बहुत
जो इसने अभी बात की ना कि फैक्ट्रीज में या लेबर से काम करवाने के बारे में, एक लंबा संघर्ष रहा है काम के घंटे तय करने के लिए। ठीक है, ये आठ घंटे की एक शिफ्ट का जो फॉर्मूला सेट हुआ है, बहुत लोगों ने जाने तक दी है इसके संघर्ष में, तब जाके ये एक सेटअप बना है जहाँ पे 24 घंटों का तीसरा हिस्सा नौकरी में दिया जा रहा है। ठीक है, आप उन सब के किए कराए पे पानी फेर रहे हो मूर्ति साहब, मतलब रोकते हुए भी खुद को सिद्धांत जी वाली बात कहनी पड़ेगी कि ये बहुत मूर्खतापूर्ण स्टेटमेंट है। ये मजदूर मजदूर वर्ग जो है सहमत सहमत हो रहा है मेरे से, और होना भी चाहिए।
ठीक बात है, हमारा नेता कैसा हो, हमारा गली जैसा हो।
प्रोल प्रोलेटेरिएट
सर।
बाकी ठीक है यार, हमको लगता है अगर आठ घंटे की शिफ्ट है ना, मान लो नौ भी घंटे की है और चौदह घंटे हमसे करवाना चाहते हो तो वो पाँच घंटे एक्स्ट्रा पैसा मिलना चाहिए फिर।
और क्या,
भाई मोटिवेशन क्या है?
नहीं, नहीं, इसमें लेकिन जो एक, आप एक उसमें पॉइंट मिस कर रहे हैं ना कि ये जैसे इन्होंने कहा कि वो आठ घंटे तय हुए, तो आठ घंटे ऐसे तय हुआ कि आठ घंटे काम करेंगे फैक्ट्री में, आठ घंटे सोएंगे और आठ घंटे रिक्रिएशनल वर्क। तो वो रिक्रिएशनल वर्क का तो कोई काम खर्च क्या करिएगा।
नहीं नहीं, हम कह रहे हैं मान लो किसी मान लो हम किसी कह रहे हैं किसी की रिक्रिएशन करने का मन नहीं है, उसको नौकरी उसको नौकरी करने में मजा आती है, तो
हम्म। हाँ हाँ
मतलब हो सकता है पैसा ही,
वो चौदह घंटे काम करने को तैयार हो जाएगा,
हाँ
पैसा कमाना ही उसकी रिक्रिएशनल एक्टिविटी है।
मगर वहां शर्त फिर ये होनी चाहिए कि आठ घंटे नौ घंटे के बाद जो एक्स्ट्रा टाइम है उसका पैसा मिलेगा डबल।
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 भाई देश सेवा ठीक चीज़ है। उन्होंने कहा कि देश हमारा पिछड़ रहा है और देश के लिए हमें ऐसा करना चाहिए, बिल्कुल अच्छी बात है, देश के लिए हम करेंगे, मगर देश आगे बढ़ेगा तो फिर हम भी तो आगे बढ़े ना, उसकी व्यवस्था तो आगे हो ना।
भाई हर हर सैलरीड एम्प्लॉय देश प्रेमी है।
खाली देश आगे और और देश आगे बढ़े कैसे? देश आगे बढ़ा, आपकी कंपनी आगे बढ़ेगी ना, ये कैसे तय होगा कि कंपनी आगे बढ़ रही है तो देश बढ़ रहा है, ये
हाँ। बहुत सारे लोग रोज़गार
नहीं नहीं ये ये फैक्ट है कि हर सैलरीड एम्प्लॉय देश प्रेमी है, वो सीधे टैक्स जमा करता है, एडवांस में टैक्स देता है और बहुतों का रिफंड ही नहीं आता है क्योंकि रिफंड में हाँ।
कैसे तय होगा? अरे हम तो चाहते हैं भाई वो पाँच घंटे जब एक्स्ट्रा मिलेगा, पाँच घंटे जब एक्स्ट्रा मिलेगा तो उससे टैक्स हमारा बढ़ेगा ना, तो हम तो देश सेवा और करेंगे।
वही तो वही तो कह रहा हूँ मैं, ये सिंपल फॉर्मूला, ये समझ में नहीं आ रहा मूर्ति साहब के, क्या चौदह घंटे काम करो।
ये फॉर्मूला ठीक है।
मूर्ति साहब को बहुत सारे लोग मिल गए।
तो भैया देखो अलग अलग राय थी, सारी राय आपने सुन ली और आखिर में जो है अच्छा सर कुछ कहना चाहते हैं मेरी क्लोजिंग से पहले?
मैं कुछ नहीं कहना चाहता था, मैं यही बोलना चाहता कि डिस्कशन बाद में कर लेना, पहले काम कर लो।
<laughs> ये जो सत्तर घंटे की बात थी वो घूम फिर के यहाँ मामला फाइनली आ गया है। तो तो देखिए सबकी अपनी अपनी राय थी। अब सर ने मुझे पहले ही कह दिया था कि तुम वही कहोगे कि मेरी तो राय मैटर नहीं करती। हाँ मेरी राय मैटर करती है। मैं बिल्कुल जो वर्किंग आवर होते हैं, जो आइडली आठ घंटे, जिनके यहाँ छः दिन काम होता है, जिनके यहाँ पाँच दिन काम होता है, उनके यहाँ नौ घंटे, उस नौ घंटे में जिस काम में दिल लगता है, जिसमें काम करने में मज़ा आता है, वो काम करना चाहिए, नौ घंटे ही करना चाहिए। और कभी कभार अगर हो जाती है चीज़ें, जैसे इलेक्शन है, वो त्यौहार है हम लोगों के लिए, तो हाँ बिल्कुल करते हैं हम लोग। और जब ऐसी कोई बड़ी घटनाएं हो जाती हैं उसमें डेफिनेटली हम लोग करते ही हैं और करना भी चाहिए, मुझे मुझे ऐसा लगता है। तो लेकिन ये चौदह घंटे वाले और सत्तर घंटे के फॉर्मूले से तो मैं बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी जतिन हैं, वो भी इत्तेफाक नहीं रखते, हाथ हिला के कह रहे हैं, वो भी कह रहे हैं कि जो शिफ्ट है उसी में काम करना चाहिए। मेरा नाम है विकास वर्मा, आप बताइए। Sir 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 तो नारायण मूर्ति साहब ने कहा है कि हफ्ते में सत्तर घंटे काम कीजिए, यानी फाइव डे वर्किंग वालों को चौदह घंटे काम करना चाहिए।
और ये लगातार काम कर रहे हैं। हाँ,
आप क्या कहते हैं सर?
मैं मुझे ऐसा लगता है कि एक तो काम सातों दिन करना चाहिए, पाँच दिन नहीं, तो उसके हिसाब से घंटे निर्धारित होने चाहिए। और दूसरी चीज़ देखिए, लंतरानियाँ खूब कर सकते हैं हम। आपको ये समझना होगा कि नारायण मूर्ति दशकों के अनुभव के बाद एक बहुत बड़ा ब्रांड, बहुत बड़ी कंपनी स्टैब्लिश कर पाए हैं। उनका तात्पर्य क्या है कहने का, आपने अगर वो डिटेल में पूरा बयान देखा हो, वो ये कह रहे हैं कि अब जाके वर्ल्ड पावर में इंडिया की एक संभावित के तौर पर, एक न्यू एंट्रेंट के तौर पर गिनती हो रही है। आपको देश बिल्ड करना है, आपको बहुत सारा डिसिप्लिन चाहिए। दांत चियारते हुए, हैं हैं करते हुए, ठीक है, सात घंटे आठ घंटे के बाद चिल लाइफ जीते हुए वो बड़े काम नहीं हो पाते हैं। जितने आप बड़े लोगों को देखते हैं, वो चाहे विराट कोहली हो, चाहे कोई म्यूजिशियन हो, कोई राइटर हो, ठीक है, वो खपाते हैं अपने आप को। आपको अगर देश को बनाना है, खपाना है, तो घड़ी देख के काम नहीं होगा, ठीक है, ये एक बात है। अब उसको कोई कहे कि सत्तर घंटे बहत्तर घंटे, वो आपके ऊपर है। आप एक पत्रकार हैं, अगर आप घर जाकर किताबें पढ़ रहे हैं, वेब सीरीज़ देख रहे हैं, फिर उसके बारे में अध्ययन कर रहे हैं, तो आप लगातार अपने अपनी मेधा में, अपने स्किल सेट में कुछ जोड़ रहे हैं। तो वेस्ट करने का तो वक्त है नहीं। और देश पचहत्तर साल का हो गया है गणतंत्र के तौर पर नए सिरे से, so we have to do a lot. उठा के जीप पटकने भर से तो नहीं बदलेगा, है ना। और हमारे यहाँ ऐसे ही होता है कि हम लोग लिप सर्विस बहुत करते हैं, बातें खूब करेंगे, रीलें देखेंगे, रीलें बनाएंगे। तो I completely agree with Narayana Murthy कि बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है, बहुत काम करने की ज़रूरत है अपने ऊपर, जिस स्किल सेट को हम अपना चाहते हैं, क्योंकि हमने ड्रीम्स बहुत बड़े बड़े रखे हैं, which is a good thing. लेकिन उसके बाद क्या, आप सोचो कि आप आठ घंटे सो भी लो, चार घंटे दोस्तों के साथ चिल भी कर लो, डिसिप्लिन ना रखो, और फिर भी देश बन जाएगा। आप बन, मतलब देश क्या है, हम और आप देश है ना। तो हम और आप जब तक एक्सेल नहीं करेंगे देश एक्सेल नहीं करेगा। और उसमें मेहनत तो लगती है बॉस। आप जितने भी लेजेंड्स को देखेंगे उनके अंदर वो बहुत डिसिप्लिन है और बहुत मेहनत की है उन्होंने।
सर, किसी के कहे हुए घंटों में ना करके एक सेल्फ डिसिप्लिन।
आप हाँ, मतलब सत्तर घंटे, मतलब ये थोड़ी कि आप स्टॉप वॉच लेके सत्तर घंटे हो गए तो देश बन गया, और सत्तर के उनहत्तर हो गए तो नहीं बना, इकहत्तर हो गए तो ज़्यादा बन गया। आप उनके कहे का मर्म समझिए। नारायण मूर्ति ने Infosys कैसे बनाया होगा? रात दिन मेहनत करके बनाया होगा, ठीक है। आप लोग, मुझे बताया जाता है कि Lallantop के लिए बहुत मेहनत करते हैं तो Lallantop बन गया। घंटों पे मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि मुझे एक और महान दार्शनिक सोमशेखर ने सिखाया है कि हम कितने भी घंटे काम करें, पर आपको ऑफिशियली हमेशा ये कहना है कि नौ ही घंटे काम करो, ठीक है। तो नौ सात तिरसठ ही होता है सात दिन के हिसाब से, तो तिरसठ घंटे लगा लेते हैं। Thank you.
तो जालौन के जिन दार्शनिक की बात हो रही थी, आप, आप लोगों ने कमेंट में बता दिया, वीडियो के आखिर में आपको उनके बारे में पता चल ही गया है। कैमरे के पीछे मेरे साथी जतिन है, मेरा नाम है विकास वर्मा। अपनी राय में कमेंट में ज़रूर बताइएगा और Lallantop देखते रहिए। शुक्रिया।